गवर्नमेंट का गवर्नमेंट को सारे अभी डॉक्यूमेंट प्रोसेस वगैरह सारी चीज़ें अभी हुई नहीं है। आ, वो तो लॉन्च कर सकते थे, बट अगर लॉन्च करने के बाद मतलब गवर्नमेंट को प्रोसेस बाद में कर देते हो, पहले लॉन्च कर देते हैं तो हो सकता था। अभी जो लिस्ट आई थी ना बैन एप्लीकेशन की, वापस से उधर PUBG मोबाइल बैन दिखाई देते हैं आपको। चलो अब अपन बात करते हैं गाइस PUBG मोबाइल इंडिया के बारे में कि भाई क्या हो क्या रहा है कि PUBG मोबाइल रिलीज। मैं ना एक वीडियो आपको दिखा सकता हूँ क्या, एक सेकंड रुको। मैंने ना नौ तारीख को शूट किया था, जब मैं उधर से शूट ट्रेलर की शूटिंग ख़त्म करके जब मैं आ रहा था ना तब का है, एक सेकंड रुकना। नहीं वीडियो तो नहीं दिखा, गलती से एक मिनट की क्लिप है, अगर उस एक मिनट की क्लिप में गलती से मैंने हीरो का नाम या कुछ ऐसा ले लिया होगा तो बुम बाम हो जाएगा। आज नहीं, मैं बाद में दिखा दूंगा आपको ये चीज़, है ना। <clears throat> तो हाँ, PUBG के बारे में बात करते हैं। तो गाइस देखो सीन क्या था, टू बी ऑनेस्ट मैं बताता हूँ। मैं घातक, जोनाथन, डायनामो और हाँ ट्रेलर में हम है और कोई एक दो लोग हैं, ठीक है। तो उनका नाम मैं नहीं बता सकता क्योंकि वो अभी तक किसी को भी नहीं पता है, है ना। तो हम लोगों को जब हम शूट करते तो हमें टू बी ऑनेस्ट, क्योंकि अब तो वो डेट जा चुके हैं ना, तो अभी हम बता सकते हैं। तो हमें यही बोला गया था कि तेरह तारीख को दिवाली को गेम रिलीज होने वाली है और ये एक PUBG मोबाइल के जो लोग हैं उनके लिए एक ये गिफ्ट है, व्यूअर्स जो भी मतलब डाई हार्ड फैन है, दिवाली के लिए तुम्हें गिफ्ट है। और सीन क्या था, तेरह तारीख को भाई मैं तो इतना खुश था क्या ही बताऊँ मैं आपको, बहुत खुश था। एंड uh, फिर आपको तो पता ही है गेम सब कुछ रेडी, ट्रेलर वगैरह तो हो गया था, सब रेडी टू लॉन्च था। बट आपको एट एंड पता है कि जो इशू हुआ था वो गवर्नमेंट के साइड से इशू हुआ था, है ना। सो गवर्नमेंट की साइड से इशू हुआ था, मतलब कि गवर्नमेंट ने रोक दिया था PUBG मोबाइल लॉन्च आप नहीं कर सकते जब तक पूरा जो प्रोसेस वगैरह है नहीं हो जाता, है ना। तो तो गाइस देखो ऐसा हम ऐसा हमें सुनने में आया है कि गवर्नमेंट का गवर्नमेंट को सारे अभी डॉक्यूमेंट प्रोसेस वगैरह सारी चीज़ें अभी हुई नहीं है। आ, वो तो लॉन्च कर सकते थे, बट अगर लॉन्च करने के बाद मतलब गवर्नमेंट को प्रोसेस बाद में कर देते हो, पहले लॉन्च कर देते हैं तो हो सकता था। अभी जो लिस्ट आई थी ना बैन एप्लीकेशन की, वापस से उधर PUBG मोबाइल बैन दिखाई देते हैं आपको। तो इसलिए थोड़ा सा वेट, फिर बाद में डेट पता चली बीस तारीख, तो बीस तारीख को भी आ, कुछ प्रॉब्लम्स हुए, बीस तारीख को भी लॉन्च नहीं हुआ। और फिर बीस तारीख को जो भी प्रॉब्लम्स हुए होंगे मेरे हिसाब से, इसीलिए उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालते हुए इक्कीस तारीख को कंपनी रजिस्टर हुई PUBG PUBGIndia करके ना, हाँ ऐसे ही नाम था ना गाइस। तो ये सीन हो गया बराबर।
तो अभी अभी अकॉर्डिंग टू मतलब जो भी गवर्नमेंट या फिर जो भी प्रोसेस है, मतलब जितना ये लगता है, अम, जो गेम लॉन्च है या फिर कब हो सकती है, मैं मेरा खुद का बता रहा हूँ, बाकी मतलब मेरे को ना कि अभी तो किसी आपको कोई भी डेट नहीं बता सकता, मतलब कोई भी आपको डेट नहीं बता सकता कि गेम लॉन्च कब होने वाले है, जस्ट because of कि अम, सबको पता है कि अभी कुछ भी हो सकता है, मतलब एक्चुअल डेट कुछ भी हो सकती है, कभी भी गेम आ सकती है। तो अभी बताएंगे, अगर वो झूठ हो गया तो फिर बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा, है ना। तो इसलिए कोई भी रिस्क नहीं लेता है कि आपको ये करने का, बताने का और सारी चीज़ें। तो देखो गेम का सीन गवर्नमेंट की वजह से रुका हुआ है, वरना PUBG mobile ready to launch है, सारी चीज़ें रेडी है। जस्ट because of कि यार ट्रेलर शूट हुआ था, उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी है कि जो हमें पता है। तो गेम को गेम के साइड से कोई इशू नहीं है, जैसी गवर्नमेंट के साइड से ग्रीन सिग्नल मिल जाता है, मतलब जो भी प्रोसेस वगैरह हो जाती है, तो गेम आ जाएगी। आ, अब आपको लगा होगा कि दो तीन महीना लगेगा, नहीं गाइस, मतलब गेस कर सकते हो आप खुद यार। जैसे PUBG मोबाइल ने क्या बोला था, दो तारीख तक वगैरह डाटा ट्रांसफर वगैरह हो जाएगा, जो कि ऑलरेडी हो चुका था। और और जो भी लोग बोल रहे हैं गेम का इशू है, गाइज आप अगर आर्टिकल देखते हो तो देख लेना यार। तुम सोचो इक्कीस तारीख को PUBG मोबाइल इंडिया रजिस्टर हुई, क्यों हुई होगी? अगर वो तेरह को ही लॉन्च करने वाले थे तो उससे पहले क्यों नहीं करे? क्योंकि यार फिर सोल्यूशन निकाल रहे हैं ना वो। अब देखते हैं ना फौजी आ रहा है ना PUBG आ रहा है। गाइस आपको क्या लगता है कि कौन, इन दो में से कौन सा गेम सबसे पहले आएगा, फौजी या फिर PUBG? हम्म पा, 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 पा। <laughs> ए, एक बंदा लिख रहा है वैक्सीन, वैक्सीन पहले आएगी। गाइस एक सेकंड ना, तुम्हें पता है मेरे पास इतनी सारी रिकॉर्डिंग पड़ी है ना ट्रेलर के रिलेटेड, बहुत सारी चीजें, बट अभी मैं नहीं दिखा सकता आपको। जैसी जिस दिन गेम लॉन्च होगी ना उस दिन मैं आपको दिखा दूंगा, और बहुत जल्दी हो जाएगा गेम लॉन्च। मतलब अभी देखो ना, कंपनी रजिस्टर हो गए, बैंक अकाउंट वगैरह मेरे हिसाब से हो ही गया होगा, जीएसटी हो गया होगा, उसके बाद जो गवर्नमेंट को चाहिएगा वो डॉक्यूमेंट प्रोसेस हो जाएगी एंड then game release हो जाएगी। अब मेरे को उड़ती उड़ती खबर आई है कि मतलब मैंने आर्टिकल पढ़ा था एक, आप गूगल करोगे ना पता नहीं कौन सी न्यूज़ चैनल का वो आर्टिकल था, वो बोल रहे हैं मतलब फुल्ली ऐसा कि भाई दिसंबर के फर्स्ट वीक में आएगी, बट मुझे उस पर ट्रस्ट नहीं है, मुझे उस पर ट्रस्ट नहीं है। अब वो आर्टिकल कितना ट्रू होता है या सच में दिसंबर फर्स्ट वीक तक आती है, आपको क्या लगता है गाइस, आप बताना। तो गाइस और क्वेश्चन पूछो कि हाल आपको PUBG मोबाइल ट्रेल ट्रेलर में क्या डेट थी भाई? तेरह, मैं बोलता रहा हूँ थर्टीन, थर्टीन थी, थर्टीन के बाद ट्वेंटी, then बुम बाम।